इस वीडियो में हम लोग dav class 7 के सोशल Science का चैप्टर नंबर 20 स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें कि हमें मीडिया के बारे में डिटेल में पढ़ना है। चैप्टर काफ़ी ज़्यादा लंबा है, इसीलिए इसको हम लोग 2 से 3 पार्ट्स में कंप्लीट कर लेंगे। ये इसका फर्स्ट पार्ट है और अगर आपको इसके अगले पार्ट्स का वीडियो भी चाहिए तो आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट का हर चैप्टर सबसे आसान तरीके से समझने के लिए आप DAV Guru के PLAYLIST में जा सकते हैं, जहां पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस का वीडियोज़ मिल जाएगा। यहाँ से आप अपने क्लास के वीडियोज़ को कभी भी बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम आपके क्लास के लिए कोई भी नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन भी आप तक सही समय पर पहुंच जाए। चलिए जल्दी से ब्रेन मैपिंग कर लेते हैं, देख लेते हैं कि इस चैप्टर में आखिर हमें पढ़ना क्या-क्या है। सबसे पहले तो हमेशा की तरह चैप्टर का इंट्रोडक्शन देखेंगे। उसके बाद हमारा टॉपिक होगा interdependence of technology and media, दोनों एक दूसरे पर कैसे डिपेंडेंट है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद हमें पढ़ना है role of money in media, उसके बाद मीडिया एंड Democracy, और सबसे अंतिम टॉपिक हमारा होगा राइट टू इंफॉर्मेशन, जिसको आरटीआई भी कहते हैं, जो कि 2005 में लागू किया गया था। तो चलिए चैप्टर को एक्सप्लेन करना शुरू करते हैं। आप आराम से ईयरफोन लगाकर बैठ जाइए, पूरे क्लास को अच्छे से सुनिए और हर एक टॉपिक को अच्छे से समझिए। सबसे पहले तो हमें इन दोनों टर्म्स को अच्छे से समझना पड़ेगा कि मीडिया क्या होता है और मास मीडिया क्या होता है। सबसे पहले मीडिया को समझ लेते हैं। मीडिया उन सभी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन को कहा जाता है, उन सभी संचार के साधनों को कहा जाता है जिसकी मदद से हम लोग किसी भी संदेश को बहुत बड़ी संख्या में लोगों तक एक ही समय में पहुंचा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए radio, television, cinema, newspaper, magazines, internet, ये सभी ऐसे मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है जिसकी मदद से हम लोग बहुत बड़ी संख्या में लोगों तक एक ही समय में किसी संदेश को पहुंचा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर गवर्नमेंट को कोई भी मैसेज पब्लिक तक पहुंचाना होता है तो वो इन सभी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन में से किसी का भी इस्तेमाल अपने हिसाब से कर सकती है। आजकल तो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल इंटरनेट का होता है। कोई भी इंफॉर्मेशन इंटरनेट के थ्रू आसानी से लोगों तक पहुंच सकता है। अब देख लेते हैं कि ये मास मीडिया क्या होता है, क्योंकि इन सभी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन की मदद से हम लोग किसी भी मैसेज को लाखों लोगों तक पहुंचा सकते हैं एक ही समय में। इसीलिए इन सभी मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन को मास मीडिया भी कहा जाता है। और आजकल तो मास मीडिया इतना इम्पॉर्टेंट हो चुका है कि इसके बिना हम लोग अपने लाइफ को इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। यहाँ से हमारा पहला मेन टॉपिक स्टार्ट होता है, जिसका टाइटल है interdependence of technology and media. Technology और मीडिया एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट है।
टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए मीडिया की ज़रूरत पड़ती है और मीडिया को चलने के लिए भी टेक्नोलॉजी का ज़रूरत पड़ता है। हम लोग ऐसे समय में जी रहे हैं जो कि बहुत तेज़ी से बदलते जा रहा है। इस बदलते हुए समय में कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में भी बहुत तेज़ी से डेवलपमेंट हो रहा है। जब से ट्वेंटी सेंचुरी ख़त्म हुआ है तब से तो हम लोग और तेज़ी से डेवलप करते जा रहे हैं और इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट हमारे ऊपर पड़ा है। एक समय था कि बहुत मुश्किल से सौ एम बी खर्च करके सी I D का एक एपिसोड डाउनलोड होता था, वो भी डाउनलोड होने में घंटों लग जाते थे। और आज देखिए कभी भी हम लोग यूट्यूब पे जाके स्ट्रीम करके देख सकते हैं। ऐसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मीडिया भी करती है ताकि बहुत बड़ी संख्या में लोगों तक पहुंचा जा सके। टेक्नोलॉजी का प्रभाव आपको हर जगह देखने को मिल सकता है, चाहे आप बिलबोर्ड में देख लें, न्यूज़पेपर में देखें, पेरियोडिकल्स जो साप्ताहिक या मासिक पत्रिका होता है उसमें देख लें, CD, DVD, television programmes, films etcetera सब चीज़ में आपको टेक्नोलॉजी दिखेगा। अब देखिए यहाँ पर बताया गया है कि प्रिंट मीडिया पर टेक्नोलॉजी का क्या-क्या प्रभाव पड़ा है। प्रिंट मीडिया में क्या-क्या आता है? बिलबोर्ड्स प्रिंट मीडिया का पार्ट है, न्यूज़पेपर प्रिंट मीडिया का पार्ट है, पेरियोडिकल्स प्रिंट मीडिया का पार्ट है। मतलब जहाँ भी इंफॉर्मेशन लिखकर लोगों तक पहुँचाया जाता है वो सब प्रिंट मीडिया का पार्ट है। प्रिंट मीडिया भी टेक्नोलॉजी के कारण बहुत हद तक बदल चुका है। एग्जाम्पल के लिए पुराने समय में सील्स का इस्तेमाल किया जाता था, मोहर का इस्तेमाल किया जाता था, जिस पर डिजाइन्स बने होते थे, या अगर कुछ लिखना होता था तो वही चीज़ उस पर कार्व कर दिया जाता था। और जब इस सील को किसी क्ले या वैक्स के सरफेस पर प्रेस कर दिया जाता था तो उस पर अपने आप मार्क प्रिंट हो जाता था। सील्स का इस्तेमाल आज भी किया जाता है, लेकिन पहले से काफ़ी डेवलप हो चुका है। अब हम लोग आसानी से उसको इंक पर डालते हैं और जो कुछ भी सील में लिखा हुआ रहता है वो हमारे पेपर पर प्रिंट हो जाता है। उस समय सील का इस्तेमाल किसी तरह के एग्रीमेंट या ट्रांजेक्शन या किसी तरह के डॉक्यूमेंट को ऑथराइज करने के लिए किया जाता था। उसके बाद चाइनीज़ लोगों ने प्रिंटिंग के फील्ड में बहुत बड़ा बदलाव लाया, क्योंकि उन्होंने पेपर का आविष्कार कर दिया था। इस पेपर का इस्तेमाल करके बुद्धिस्ट मॉन्क्स किताबों की कॉपी बनाने लगे, हैंड रिटन कॉपी बनाने लगे, जिससे कि पेपर और ज़्यादा फेमस होने लगा। इसी तरह से समय बीतता गया और एक समय ऐसा आया जब एक जर्मन इन्वेंटर जिसका नाम था जोहानस गुटनबर्ग, उसने प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार कर दिया। इस इन्वेंटर का नाम आप याद कर लीजिएगा और ये कहाँ का रहने वाला था ये भी याद कर लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में पूछा जाता है कि प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किसने किया और वो कहाँ का रहने वाला था। प्रिंटिंग मशीन के आविष्कार के बाद गुटनबर्ग ने पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य में बाइबल प्रिंट किया था। सोचिए उस समय के लोगों के लिए ये कितनी बड़ी बात रही होगी कि बाइबल को एक मशीन के थ्रू प्रिंट कर दिया गया, उसका एक कॉपी बना दिया गया। और आजकल तो टेक्नोलॉजी इतना एडवांस हो चुका है कि Computer ही कंट्रोल कर लेता है कि प्रिंटिंग कैसे करना है, क्या करना है। बस हमें मटेरियल्स को Computer को दे देना पड़ता है। जो कुछ भी हमें प्रिंट करना होता है ना, बस हमें Computer में फीड कर देना पड़ता है और Computer मशीन प्रिंटिंग मशीन की मदद से अपने आप सब चीज़ को प्रिंट कर देता है। जो कुछ भी न्यूज़पेपर में प्रिंट होता है या मैगजीन में प्रिंट होता है, बुक्स में प्रिंट होता है, इसी तरह से किया जाता है। यहाँ पर देखिए एक मॉडर्न प्रिंटिंग मशीन का फोटो दिया गया है, कितना कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा है। इसी का मदद से न्यूज़पेपर, मैगजीन और बुक्स को छापा जाता है। अब हमें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का बात करना है कि इस पर टेक्नोलॉजी का क्या प्रभाव पड़ा। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट टेलीविजन को माना जाता है और इसका कई रीजन है। पहला तो ये कि टेलीविजन देखने वाले लोगों की संख्या बहुत अधिक है। दूसरा ये कि टेलीविजन लोगों को एक साथ लाता है और लोगों में नेशनल आइडेंटिटी का सेंस भरता है। जैसे अगर कोई फेमस इंडियन चैनल है तो उसको भारत में रहने वाले लोग भी देखते हैं और ऐसे भारतीय जो कि भारत के बाहर रहते हैं वो भी देखते हैं। इस तरह से टेलीविज़न जो कि एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो सेम नेशनल आइडेंटिटी वाले लोगों को जोड़ कर रखता है। इन सब के अलावा एक और रीजन है जो कि टेलीविज़न को सबसे इम्पॉर्टेंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बना देता है, वो ये है कि टेलीविज़न सबसे बड़ा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। हमारे जीवन के कई पहलुओं से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हमें टीवी से ही मिल जाता है। जैसे कि अगर हमें इंटरटेनमेंट चाहिए तो वो हमें टीवी से मिल जाता है, अगर हमें न्यूज़ देखना है तो वो भी हमें टीवी से मिल जाता है, अगर हमें क्रिकेट देखना है, किसी और तरह का इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए तो वो भी हमें टीवी से मिल जाता है। अभी के समय के हिसाब से टेलीविज़न एक प्राइम सोर्स है, एक मुख्य साधन है जिसकी मदद से लोगों को बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिलते हैं। जैसे कि करेंट अफेयर्स का पता चलता है, स्पोर्ट्स के बारे में, गेम्स के बारे में, किसी तरह का अगर युद्ध चल रहा है तो उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन लोगों तक पहुंचता है, पॉलिटिकल सिचुएशन देश में कैसा है उसके बारे में भी लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचता है टेलीविज़न की मदद से ही। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि टेलीविज़न इतना इम्पॉर्टेंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है कि इसका बहुत बड़ा प्रभाव लोगों की धारणा और उनकी राय पर बनता है। लोग क्या सोचते हैं, कैसे सोचते हैं, उनका ओपिनियन क्या है, ये सब इस पर डिपेंड करता है कि टेलीविज़न में क्या दिखाया जा रहा है। टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट के कारण केबल और सैटेलाइट नेटवर्क में हमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है। इस वजह से कनेक्टिविटी हर जगह पहुंच पा रही है। हर गांव में आपको कनेक्टिविटी मिल पाएगा, पहाड़ों पर आपको कनेक्टिविटी मिल पाएगा और शहरों में भी आपको कनेक्टिविटी मिल पाएगा। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ने पूरी तरह से नैरो कास्टिंग को ख़त्म कर दिया है। नैरो कास्टिंग के ख़त्म होने का मतलब हुआ कि कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के कारण हम लोग अपने देश भर ही लिमिटेड नहीं हैं, हम लोग इंटरनेशनल बाउंड्रीज को क्रॉस कर चुके हैं। हमारा इन्फॉर्मेशन भी देश के बाहर जाता है और बाहर का इन्फॉर्मेशन भी, बाहर का न्यूज़ भी हमारे तक आता है। इस तरह से हम लोग एक ग्लोबल कल्चर का निर्माण कर रहे हैं। एक तरफ तो टेक्नोलॉजी मीडिया की एफिशिएंसी को बढ़ा रहा है, मीडिया की कार्य क्षमता को बढ़ा रहा है, और दूसरी तरफ मीडिया हमें अपडेट करते रहता है जब भी टेक्नोलॉजी में किसी तरह का एडवांसमेंट, किसी तरह का इम्प्रूवमेंट या किसी तरह का डेवलपमेंट होता है। जैसे कि अभी इंटरनेट कनेक्शन का एक नया रूप आने वाला है, फाइव जी आने वाला है, उसका इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ से मिला? तो मीडिया से ही मिला।
उसी तरह अगर किसी तरह का नया डाइट पिल आता है, किसी तरह का दवाई आता है, तो उसका भी इंफॉर्मेशन हमें मीडिया से ही मिलता है। एक और एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है जिससे कि पता चलता है कि टेक्नोलॉजी और मीडिया एक दूसरे पर इंटरडिपेंडेंट होते हैं। आपको पता होगा कि मीडिया डिजिटल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है ताकि साउंड क्वालिटी को इम्प्रूव किया जा सके, पिक्चर क्वालिटी को इम्प्रूव किया जा सके और लोगों की सोच पर प्रभाव डाला जा सके। इसके साथ साथ मीडिया भी हमारी मदद करता है कि हम लोग ग्लोबल लेवल पर एक साथ मिलकर सोच सके, टेक्नोलॉजी पर काम कर सके, उसको डेवलप कर सके और देश का बाउंड्री उसके बीच में किसी तरह का बाधा न बने। लेकिन मीडिया को भी कुछ ऐसे कदम उठाने चाहिए ताकि इस मास कम्युनिकेशन के माध्यम का मिसयूज़ न किया जा सके और लोगों के हितों की रक्षा की जा सके। जैसे कि मीडिया को चाहिए कि वो किसी ऐसे प्रोडक्ट को प्रमोट ना करे जो कि लोगों के लिए हार्मफुल हो। फिर भी मीडिया ऐसा करती है। आप देखते होंगे बार बार ऐड देता है जुबा केसरी जुबा केसरी। ऐसा क्यों होता है उसके बारे में हम लोग अगले टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। हमारा अगला टॉपिक है role of money in media. पैसा मीडिया के लिए कितना इंपॉर्टेंट है उसके बारे में यहाँ पर हम लोग अच्छे से समझेंगे। एक न्यूज़ रूम का पिक्चर यहाँ पर दिया गया है। इस न्यूज़ रूम के पिक्चर को अच्छे से देखिए। ये एक टेलीविज़न चैनल का स्टूडियो है। यहाँ पर आप बहुत सारे महंगे इक्विपमेंट, बहुत सारे महंगे camera, computers, light transmitter, recorders etcetera देख सकते हैं। टीवी पर आप जो न्यूज़ रीडर या न्यूज़ एंकर को देखते हैं उसके अलावा भी बहुत सारे लोग बिहाइंड द सीन काम करते हैं, जैसे कि director, editor, producer, cameraman, lightman और भी बहुत सारे लोग होते हैं जो कि एक साथ मिलकर काम करते हैं। इन्हीं लोगों की वजह से न्यूज़ टेलीकास्टिंग का पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो पाता है। ऐसे स्टूडियोज़ को हमेशा अपग्रेडेशन का ज़रूरत पड़ता है, उसको अपने टेक्नोलॉजी को हमेशा अपग्रेड करते रहना पड़ता है ताकि सर्विस का क्वालिटी और अच्छा किया जा सके। जैसे कि अगर कोई न्यूज़ चैनल 10 साल पहले का टेक्नोलॉजी यूज करना शुरू कर दे तो हमें बहुत गंदा क्वालिटी का पिक्चर और बहुत गंदा क्वालिटी का साउंड मिलेगा। इसीलिए टेक्नोलॉजी को कंटिन्यूसली अपग्रेड करते रहना बहुत ज़रूरी होता है। इन सब चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, बहुत ज़्यादा पैसे का ज़रूरत पड़ता है। इसीलिए जो अधिकतर टेलीविज़न चैनल्स होते हैं या न्यूज़पेपर्स होते हैं वो किसी न किसी बिजनेस हाउस का होता है, किसी न किसी बिजनेसमैन का होता है। इसी वजह से उनको कभी भी पैसे का कमी नहीं होता है। जब भी टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करना होता है वो आसानी से कर पाते हैं। आगे बताया गया है कि मीडिया अमीर लोगों के लिए एक बहुत ही पावरफुल टूल है। वो लोग मीडिया में रहते हैं और मीडिया में रहकर ही बहुत सारे पैसे कमाते हैं और साथ ही साथ अपनी भलाई के लिए जितना भी काम हो सकता है वो सब काम करते हैं। मीडिया के लिए सबसे बड़ा सोर्स ऑफ इनकम है एडवर्टाइजमेंट, मतलब प्रचार। आप जो फ्री में कोई भी न्यूज़ चैनल यूट्यूब पर देख लेते हैं उससे उनका क्या फ़ायदा होता है? उनसे उनका ये फ़ायदा होता है कि आप उसका ऐड देखते हैं और जब आप उसका ऐड देखते हैं तो उससे इन्फ्लुएंस होकर आप वो प्रोडक्ट भी कभी ना कभी खरीद ही लेते हैं। इस वजह से कंपनीज का फ़ायदा होता है और इनडायरेक्टली मीडिया का भी फ़ायदा होता है। एडवर्टाइजमेंट में हमें कई सारे प्रोडक्ट्स दिखाए जाते हैं। एक छोटे से स्किन क्रीम से लेकर कार्स तक के ऐड हमें टीवी पर देखने को मिलते हैं। टीवी देखने वालों को एडवर्टाइजमेंट के थ्रू हर प्रोडक्ट का अच्छा अच्छा खूबी बताया जाता है ताकि वो किसी तरह से प्रोडक्ट को खरीद ले। अगर आप टीवी पर कोई दो घंटे की फिल्म भी देखते हैं तो उसको खींचकर चार घंटे का बना दिया जाता है, क्योंकि बीच-बीच में एडवर्टाइजमेंट आता है, बीच-बीच में ऐड आते रहता है। इसी तरह से जब आप क्रिकेट मैच देखते हैं तो उसमें भी हर ओवर के बाद आपको एडवर्टाइजमेंट दिखाया जाता है। आजकल तो इंडियन बिजनेस हाउसेस के अलावा कई सारे मल्टीनेशनल कंपनीज का भी हिस्सा इंडियन मीडिया में होता है। जैसा कि आपने रिसेंटली सुना होगा कि एनडीटीवी जो कि एक न्यूज़ चैनल है, उसका 29% शेयर अडानी ग्रुप ने खरीद लिया, जो कि एक मल्टीनेशनल कंपनी है। आगे बताया गया है कि टीवी पर जो भी प्रोग्राम आता है वो पूरे देश में दिखाया जाता है। इस वजह से हमारे देश के लोगों के बीच किसी तरह का कल्चरल बाउंड्रीज नहीं रह जाता है और भारत के हर व्यक्ति को हर तरह के प्रोग्राम को देखने का मौका मिल पाता है। फाइनली हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया। अगर आपको इसका पार्ट टू भी चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के सोशल Science का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको दूसरे चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएंगे और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।